Hello everyone, welcome to my channel Foodies Punjabi. आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ एकदम खट्टी मीठी ambikisabji. चलिए सबसे पहले हम इसके लिए इंग्रेडिएंट्स देख लेते हैं। हमें इसके लिए चाहिए कच्ची अम्बियाँ चार, गुड़ का पाउडर चार बड़े चम्मच, हरी मिर्चें स्लिट करी हुई चार, पानी, एक बारीक कटी हुई हरी मिर्च, सूखा धनिया पाउडर एक छोटा चम्मच, देगी मिर्च एक छोटा चम्मच, हल्दी पाउडर आधा छोटा चम्मच, साबुत जीरा चाहिए आधा छोटा चम्मच, नमक स्वाद अनुसार, भुना जीरा पाउडर एक चौथाई छोटा चम्मच, अदरक लहसुन का पेस्ट एक छोटा चम्मच और साथ ही सरसों का तेल। चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। एक सॉस पैन में हम लोग पानी गर्म कर लेंगे। जब ये पानी उबलना शुरू हो जाएगा तो अब हम इसमें एक एक करके कच्ची अम्बियाँ डाल देंगे ताकि इसको हम बॉईल कर सकें। इनको कुछ लोग कच्ची कैरी भी कहते हैं, अम्बी कहते हैं, कच्चा आम कहते हैं। इनको हम लोग मीडियम फ्लेम पे बॉईल करेंगे जब तक ये सॉफ्ट ना हो जाए। देखिए जैसे जैसे ये कुक हो रही है अम्बियों का कलर बदलता जा रहा है। अब हम इसे एक स्पून की मदद से चेक करेंगे कि ये कुक हुई है कि नहीं हुई। अभी ये यहाँ पे कुक नहीं हुई है, ये करीब 80% कुक हुआ है, तो अभी हम इसको और कुक होने देंगे। अब हम इसको दोबारा चेक कर रहे हैं, इसको अच्छे से रोटेट करके भी हम चेक करेंगे। थोड़ी सी इसमें अभी भी कसर बाकी है तो अभी हम इसको उबलने दे रहे हैं। मैं एक बार फिर से यहाँ पे दोबारा चेक करूँगी क्योंकि ऑलमोस्ट 80% हो चुकी थी। अब ये पूरी अच्छे तरीके से कुक हो चुकी है, सॉफ्ट हो गई है। यहाँ पे मैंने गैस को बंद कर दिया है। इस पूरे प्रोसेस में 10 से 12 मिनट का टाइम लगा है। ये डिपेंड करता है कि आपकी अम्बियों का साइज़ कितना बड़ा है। एक एक करके अब मैं इन उबली हुई अम्बियों को बोल में निकाल लूँगी ताकि ये ठंडी हो जाएं और जो पानी है उसको हम डिस्कार्ड कर लेंगे। अब मेरी अम्बियाँ जो है वो ठंडी हो गई है। अब इसे मैं हैंड की मदद से इनका पल्प निकाल लूँगी। देखिए अच्छे से उबले होने की वजह से ये पल्प और जो इसका गिटक होती है यानी गुठली होती है वो इजीली बाहर स्लाइड हो रही है। इसको मैंने इजीली निकाल लेना है क्योंकि हम लोग ये छिलके डिस्कार्ड करेंगे और मेनली पल्प यूज़ करने वाले हैं। देखिए मैं किस तरीके से स्पून की मदद से इसके पल्प को छिलकों से अलग करती जा रही हूँ। ये प्रोसेस बहुत ही आसान है। यहाँ पे मेरे सारे छिलके अलग हो गए हैं और जो हमने अम्बियाँ ली थी उसका पल्प अलग हो गया है। देखिए कितना अच्छे से पल्प पूरा सॉफ्ट हो गया है। अब मैं एक कढ़ाई लूँगी जिसे गरम कर लूँगी मीडियम फ्लेम पे। उसके बाद मैं इसमें एक बड़ा चम्मच ऑयल का लूँगी। मैं यहाँ पे सरसों का तेल यूज़ कर रही हूँ, आप चाहें तो कोई भी वेजिटेबल ऑयल यूज़ कर सकते हैं। तेल गर्म होने के बाद हम इसमें जीरा ऐड करेंगे। जैसे जैसे जीरा फूटना स्टार्ट होगा इसके बाद इसमें हम बारीक कटी हुई हरी मिर्च ऐड करेंगे। ये आप अपनी स्पाइस टॉलरेंस के अकॉर्डिंग ज़्यादा या कम भी कर सकते हैं।
इसके बाद हम इसमें डालेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट और उसे भी हम मीडियम फ्लेम पे कुक कर लेंगे ताकि उसका कच्चापन निकल जाए। ये आपको थोड़ा ध्यान से करना है क्योंकि जो अदरक लहसुन का पेस्ट है वो थोड़ा सा स्प्लटर करता है ऑयल में। साथ ही मैंने यहाँ पे नमक डाल दिया है स्वाद अनुसार और उसके बाद मैं यहाँ पे हल्दी पाउडर ऐड कर दूँगी। हल्दी पाउडर को ऐड करने के बाद हम इसमें यहाँ पे सूखा धनिया पाउडर ऐड कर रहे हैं और इसके बाद हम यहाँ पे आधा छोटा चम्मच देगी मिर्च या जिसे हम कश्मीरी लाल मिर्च कहते हैं उसे ऐड करेंगे और अच्छे से इसको स्टर कर देंगे। देखना ये है कि हमारे मसाले जलने नहीं चाहिए, इस वजह से हम इस स्टेज पे यहाँ पे एक बड़ा चम्मच पानी का भी ऐड कर देंगे। मसालों के भूनने की और कुक होने की बहुत ही अच्छी फ्रेगरेंस आ रही है यहाँ पे। जैसे ही ये मसाले कुक हो गए हैं, अब इसमें मैंने जो उबाली हुई अम्बियाँ थी उसका जो पल्प निकाला था वो ऐड कर दिया है और उसे मैं इन मसालों के साथ अच्छे से मिक्स कर दूँगी ताकि ये इक्वली मसाले डिस्ट्रीब्यूट हो जाएं पूरे पल्प में। देखिए मैं किस तरीके से इसको मिक्स कर रही हूँ। ये कच्ची अम्बियाँ जो है वो गर्मियों के मौसम में बहुत अच्छी रहती हैं बॉडी के लिए, इससे आपको लू नहीं लगती है, तो इस सब्ज़ी का ज़रूर ट्राई करिएगा। और क्योंकि हम इसमें बाद में जैगरी पाउडर डालेंगे तो वो भी बहुत ही अच्छा होता है बॉडी के लिए। जैसे ही पल्प अच्छे से मिक्स हो गया है मसालों के साथ, अब इसमें एक कप पानी का ऐड कर रही हूँ और उसे अच्छे से मिक्स कर रही हूँ पल्प और मसालों के साथ। जैसे ही ये अच्छे से मैं मिक्स कर दूँगी, इसमें मैं आधा कप पानी और डालने वाली हूँ। जैसे आप देख रहे हैं मैंने आधा कप पानी और डाल दिया। अब मैं इसे अच्छे से मिक्स करूँगी और उसके बाद मैं इसे ढक के कुक होने के लिए रख दूँगी ताकि पल्प में मसालों का फ्लेवर बहुत अच्छे से आ जाए। इसको करीब चार से पाँच मिनट के लिए हमें ढक के पकाना है। दो मिनट बाद एक बार ढक्कन हटा के इसको एक बार आप स्टर कर सकते हैं। देखिए कैसे कैसे सब्जी थोड़ी थोड़ी थिकन होनी स्टार्ट हो गई है। फिर से ढक्कन लगा के हम दो मिनट के लिए इसे और पकाने देंगे। दो मिनट हो चुके हैं यहाँ पे। अब मैं इसका ढक्कन हटा के देख रही हूँ। देखिए सब्जी काफ़ी हद तक यहाँ पे कुक हो चुकी है, कंसिस्टेंसी थोड़ी थोड़ी गाढ़ी हो गई है। अब इस स्टेज पे हम लोग यहाँ पे जैगरी पाउडर ऐड करेंगे। आप चाहें तो जैगरी पाउडर की जगह चीनी भी ऐड कर सकते हैं, बट थोड़ा हेल्दियर ऑप्शन होता है गुड़, इसलिए मैं यहाँ पे जैगरी पाउडर ऐड कर रही हूँ। इसको मैं एक से दो मिनट के लिए कवर करके फिर से पकाऊंगी ताकि जैगरी पाउडर का फ्लेवर भी बहुत अच्छे से सब्जी के अंदर आ जाए। देखिए सब्जी यहाँ पे पूरी अच्छे से बन के तैयार हो चुकी है। इसे एक बार अच्छे से स्टर करके मैं इसे एक डिश में निकाल लूँगी जिसमें भी हमने सर्व करनी है। ये गुठलियाँ जो हमने रखी हैं ये बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में जब हम इसको एक roti,parantha या चावल के साथ खाते हैं। यहाँ पे हम गैस को भी बंद कर देंगे। देखिए हमारी सब्जी कैसी इतनी सुंदर कलर आया है। अब हम एक तड़के पैन को हीट करेंगे मीडियम हाई फ्लेम पे और एक बड़ा चम्मच उसमें ऑयल का ऐड करेंगे। जैसे ही ऑयल गर्म होगा इसमें स्लिट करी हुई हरी मिर्चें ऐड करेंगे और उन्हें थोड़ा सा हम फ्राई कर लेंगे।
ये बहुत ही अच्छा फ्लेवर देती हैं जो हम लोग थोड़ी थोड़ी तली हुई मिर्चें ऊपर से डालते हैं। इसके बाद इसमें हम आधा छोटा चम्मच देगी मिर्च का ऐड करेंगे और देगी मिर्च ऐड करते ही हम गैस को यहाँ बंद कर देंगे। तड़के को हम लोग सब्जी के ऊपर डाल देंगे। देखिए ये कितना ही सुंदर लग रहा है और इससे फ्लेवर और इन्हांस हो जाएगा। इसके बाद भुना जीरा पाउडर ऊपर से स्प्रिंकल करना है और कुछ पुदीने की पत्तियों से इसको गार्निश कर देना है। एकदम खट्टी मीठी ambikisabji बिल्कुल बन के तैयार है। ये एक traditional सब्जी है जो Punjab और हिमाचल में खाई जाती है। इसको आप ज़रूर ट्राई करिए, मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको ये कैसी लगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए। Thank you so much for watching.